Hey kids, I assume कि आपने first video देख लिया है और आप समझ गए है sides of cube, कौन सा color, कौन से side को denote करता है and how to hold the cube. Now next step is we need to get a white plus sign, white का plus का sign चाहिए हमें, next step के लिए, उसके लिए हमें क्या करना है, हम पहले yellow side choose करेंगे, this is the yellow side right because इसके center में yellow है, और अब हमें 1, 2, 3, 4, इसके 4 sides में white लेके आना है, corners में white हो, नहीं हो, कोई फरक नहीं पड़ता, but this, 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 this side में white होना चाहिए, हो सकता है, आपका जो cube है, उसमें पहले से ही कोई side में white हो, that is okay, तो let's start, इसको solve करने का there is no formula, nothing, हम बस randomly, मतब कुछ भी नहीं है इसमें, हम कैसे भी start कर सकते हैं, जिस side में आपको white डालना है, वो आप हमेशा अपने right hand side में रखिए, और इसको random move करिए, कोई formula नहीं, कोई logic नहीं, just move it randomly, आपको इधर white चाहिए, जैसे ही उधर white आएगा, हम stop हो जाएंगे, yes, we got a white over here, अब हम इसको turn करेंगे, again हमें ये side change करना है, no formula, nothing, right hand side को randomly move करिए, okay, we are lucky, एक ही turn में मेरा आगया, okay, corner पे आगया, but it does not matter, corner white हो नहीं हो, कोई फरक नहीं पड़ता, इसको अब हमें white करना है, again हम randomly, okay, again we are lucky, हमें यहाँ पे फिर से white इमेडियेटली मिल गया है, ठीक है, अब हमें यहाँ पे white चाहिए, तो फिर से हम twist and turns करेंगे, हो सकता है आपको ज़्यादा बार twist and turns करना पड़े, और मेरी सबसे important बात कि आपको patience रखना है, एक बार में नहीं होगा, दो बार में नहीं होगा, मैं भी 10 बार में हो, अगर आप patience नहीं रखेंगे, आप नहीं सीख पाएंगे, मैंने भी बहुत patience रखा था इसको सीखने के लिए, और मैंने शुरू-शुरू में बहुत गल्तियां भी की, हमें अपने साइड में white मिल गया है, corners में मिल गया है, but it does not matter to us, हमें यहां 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 white चेथा मिल गया है, now next step, अब आप कोई भी side choose कर लिजए, suppose मैंने यह side choose किया, इस white के साथ कौन सा color है, orange, but यह side कौन सा है, yellow, why, क्यूंकि yellow center में है, तो हमें पहले इसको orange side में लेके जाना है, तो we'll turn it, हम टूंडेंगे नई red side है, नई green side है, okay great, orange side, जब यह हमारा cube, यह हमारा एक piece correct जगे आ जाएगा, तो हम इसे दो बार turn कर देंगे, one, two, again, अब हमें यह वाला change करना है, इसको मैं अपने right side साइड पे लेके आ गई, यह इसके साथ red color है, इस white के साथ red color है, बट यह blue side पे है, तो हम पहले इसको correct side पे लेके जाएंगे, उसके लिए हम इसको move करेंगे, उपर वाले section को okay great, correct side पे आ गया, अब हम इस side को two times move करेंगे, one, two, again, okay, यह अपने ही correct side पे, क्योंकि यह green side है और इसका भी color green है, तो हम इसे two times बस move करेंगे, one, two, again, इसके साथ blue है, बट इस side is orange, क्योंकि इसके center का color orange है, तो हम इसको blue side पे पहले लेके जाएंगे, okay, blue side पे आ गया यह, अब हम इस side को two times turn करेंगे, one, two, अब हम, अब आप अपना cube, यह, this is the bottom, अब आप अपने cube का bottom देखे, कैसे भी देखे, you got a plus sign, यह corner में white हो नहीं हो, इससे कोई फरक नहीं पड़ता, बट आपके पास एक white plus, I hope you also got your white plus sign, अगर आपको नहीं मिला, आप बार-बार वीडियो देखिए, आप बार-बार प्राक्टिस करिए, यह white plus आपको जरूर मिलेगा, ओके, यह white plus आप लेके आए, till then, मिलते हैं next वीडियो में, with the next step, thank you.